हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टू मी एन माई किचन और आज मैं आपके साथ सिया करने वाली हूँ बहुती स्पेशल और यूनिक रेसिपी जो की है अरेबिक डिजर्ट्स या ओरेंज मिल्क फोडिंग रेसिपी चलिए फिर इस अरेबिक डिजर्ट्स को बनाना सुर्यों करते हैं अरेबिक डिजर्ट्स बनाने के लिए मैंने लिया है डेड़ कप फुल क्रीम दूद और अब मैं एक पाउल लूँगी और इस पाउल में डालूँगी दो टेबल स्पून कॉन फ्लॉर और इसमें चार चमल दूद दूद डालूँगी मैंने इसमें ठंडी दूद का यूज किया है और अब मैं दूद और कॉन फ्लॉर को गुठलिया खतम होने तक मिक्स करूँगी अब कौन फ्लोर अच्छे से मिक्स हो चुका है मैं इसको साइड में रखतूंगी अब मैं एक फैन को गैस पर रखूंगी और उसमें एड़ करूंगी दूद और दूद को बीच बीच में चलाती हुए उबा लाने तक बोईल करूंगी और अभी मैंने गैस का फ्लेम हाई रखा है अब दूद में बोईल आ चुका है अब मैं इसको एक बार चला लूंगी और इसको अब मैं मीडियम फ्लेम पर कौन फ्लोर मिक्चर अड़ करूंगी कौन फ्लोर मिक्चर को थोड़ा थोड़ा करके लगतार चलाते हुए मिक्स करें अब मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है अब मैं इसको लोई फ्लेम पर गाड़ा होने तक पकाऊंगी अब मिक्चर थोड़ा सा घाड़ा होने लगा है और अब मैं इसमें एड़ करूंगी 1-2 cup सुगर और 1-4 तेबल इसपून ओरेंज पाउडर मैंने इसमें ओरेंज पाउडर का यूज किया है आप ओरेंज पाउडर की जगे फ्रेस ओरेंज को ग्रेट करके इसमें वन टेबल स्पून ओरेंज फिल्ड एड़ कर सकते हूँ अब मिक्स्चर अच्छे से गाड़ा हो चुका है और मुझे इसे कुक करने में 6-7 मिनट लगे है और साथ ही में फैन की साइड भी छोड़ने लगा है बस हमें इसको होर जादा नहीं पकाना है अब ये सही स्टेज में आ चुका है आप देख सकते हो अब मैंने गैस का फ्लेम ओफ कर दिया है और मैं इसको थोड़ी देर चलाते हुए ठंड़ा कर लोंगे अब मिक्चर थोड़ा सा ठंड़ा हो चुका है और अब मैं इसको एक सर्विंग बाव लिया फिर गिलास में ढाल लोंगे और सर्विंग ग्लास में डालने के बाद अब मैं इसको 10 मिनट के लिए फ्रिज में सैट होने के लिए रखतूंगे और जब तक हमारा mixture set होता है मैं इसकी दूसरी layer तयार करूँगे जिसके लिए मैंने लिया है 1.5 cup orange juice और अब मैं लूँगी 2 tablespoon corn flour और इसमें add करूँगी 2 tablespoon पानी मैंने इसमें normal पानी का यूज किया है और अब मैं पानी को corn flour में गुठलिया खताम होने तक mix कर लूँगे अब corn flour और पानी अच्छे से mix हो चुका है मैं इनको side में रख दूँगे और अब मैं एक pan को gas पर रखूँगी और उसमें add करूँगी orange juice और 1 fourth cup sugar और अब मैं juice और sugar को low flame पर mix कर लूँगे अब ये अच्छे से mix हो चुका है अब मैं इसमें add करूँगी corn flour mixture और corn flour mixture को लगतार चलाते हुए mix कर लूँगे मैंने corn flour mixture को अच्छे से mix कर लिया है और अब मैं इसको medium flame पर ही लगतार चलाते हुए corn flour और juice के गाड़ा होने तक कुक करूँगे मुझे इसे पकाने में 6-7 मिनट लगे है आपको इसको cook करने में बस एक चीज का ध्यान रखना है कि आप लगतार चलाते हुए cook करें जिससे की ये fan के तले में लगे नहीं अगर ये जल गया तो इसका पूरा टेस्ट खराब हो जाएगा अब ये अच्छे से गाड़ा हो चुका है और मैंने gas को off कर दिया और इसको चलाते हुए ठंडा कर लिया है अब हमारा glass भी set हो चुका है मैंने उसको freeze से निकाल लिया और second layer भी उसके उपर ढाल दूँगे और इसको ढालने के बाद मैं फिर से freeze में 10 से 15 मिनट के लिए रख दूँगे 10 से 15 मिनट बाद मैंने glass को freeze से निकाल लिया और अब मैं थोड़े से पिस्ताश्यों से गानिश करूँगे आप इसको अपनी मन पसंद अनुसार किसी भी dry fruit से गानिश कर सकते हो मैंने इसको पिस्ताश्यों से गानिश कर लिया है और हमारा yummy digits बन कर तैयार है मैं आपको इसका texture दिखाते हूँ कि ये कितना smooth और creamy बनाए और अगर आपको ये अरेबिक डिजर्स रेसिपी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को like और share और मेरे चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा कर दोपया और क्थे चैनल को अगरेबी ये ये चैनल कर ढूलिएगा